हेलो एवरीवन, नमस्ते, welcome to diet Kundali. आज की इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ seven lunch recipes for weight loss. So अब आपको मंडे से लेकर संडे तक परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि आपको क्या खाना है। किसी भी एक रेसिपी को आप बनाकर अपने डाइट में ऐड कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने के पहले आप सभी से छोटी सी रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। इसके साथ ही साथ फ्रेंड्स, मेरा एक दूसरा चैनल है स्मृति इंदारापू चैनल। इस चैनल के थ्रू आप मेरे साथ पर्सनली कनेक्ट हो सकते हैं। इस चैनल की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी हूँ, प्लीज़ चेक ज़रूर करिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हमारा जो सबसे पहला लंच रेसिपी है ये है हाई प्रोटीन oats उपमा। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है।
Oats upma बनाने के लिए सबसे पहले पैन को गरम कर लिया है। इसमें मैंने एक चम्मच का तेल ऐड किया है, थोड़ा सा जीरा ऐड किया है। इसके बाद मैं इसमें कटा हुआ प्याज ऐड कर रही हूँ। प्याज को हमको एक तीन से लेकर चार मिनट तक फ्राई करना है, जब तक कि कलर इसका चेंज ना हो जाए। फिर इसमें हम अदरक, लहसुन और मिर्ची का पेस्ट ऐड करेंगे। अगर आपके पास ये पेस्ट नहीं है तो आप फाइनली चॉप करके उसे ऐड कर सकते हैं। थोड़ा सा पानी ऐड कर लिया है मैंने और इसको हमें अच्छे से फ्राई करना है। जब ये सारे इंग्रेडिएंट अच्छे से फ्राई हो जाएंगे फिर इसमें हमें कटा हुआ टमाटर ऐड करना है। एक मीडियम साइज़ का ली थी मैं टमाटर और थोड़ा सा मैं इसमें कॉलीफ्लावर ऐड कर रही हूँ। साथ में यहाँ देखेंगे तो शिमला मिर्च ऐड किया है, थोड़ा फ्रेंच बीन्स ऐड किया है। फ्रेंड्स, आपके घर में जो भी सब्जी है, लौकी है या तरोई है, वो भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। और अगर आपको मान लीजिए थायराइड की परेशानी है तो कॉलीफ्लावर को आप अवॉइड करिएगा। इसके बाद अभी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ आधा कप भरकर सोक चना। इसका वज़न अस्सी ग्राम है, लेकिन अगर आप रॉ में लेंगे तो चालीस ग्राम का रॉ चना लेना होगा। उसको ओवरनाइट सोक करेंगे तो वो करीब करीब उसका वेट जो है ये डबल हो जाता है। अब इसे हमें ऐड करना है। इसमें थोड़ा सा स्पाइसेस जैसे कि हल्दी, गरम मसाला, थोड़ा सा नमक ऐड कर लीजिए। अच्छे से मिक्स कर लीजिए। थोड़ा पानी ऐड करके ढककर एक पाँच से लेकर सात मिनट तक कुक होने के लिए छोड़ दीजिएगा। थोड़ी देर में देखेंगे तो सब्जियां अच्छे से कुक हो गई है। सो अब मैं इसमें आधा कप भरकर ओट्स ऐड कर रही हूँ। मैंने इंस्टेंट ओट्स लिया है, रोल्ड ओट्स है आपके पास तो वो यूज़ करिएगा। इसे ऐड करके आधा कप पानी ऐड किया है और अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है। नमक देख लीजिएगा, नमक कम लगता है तो नमक ऐड कर लीजिए। इसे ढककर एक चार से लेकर पाँच मिनट तक कुक करना है। फ्रेंड्स, ये हमारी जो हेल्दी oats उपमा है ये बनकर रेडी है।
ये जो बाउल भरकर oats उपमा बना है ना, ये हम हमारे डाइट में लंच के टाइम पे इजीली ऐड कर सकते हैं। इसके साथ में आप चाहें तो बटर मिल्क भी ले सकते हैं। हमारा जो दूसरा लंच रेसिपी है ये है weight loss khichdi. तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है।
इस खिचड़ी को बनाने के लिए मैं यहाँ पे ले रही हूँ तरोई। तो मैंने करीब हंड्रेड ग्राम का रिज्ड गार्ड लिया है या तरोई इसको बोलते हैं। साथ में मैं यहाँ पे आधा शिमला मिर्च ले रही हूँ, एक मिर्ची ले रही हूँ, आधा मैंने प्याज लिया है, एक छोटा टमाटर है और आधा कैरेट है। सो इन सारी सब्जियों को अच्छे से वॉश कर लेना है, छोटे टुकड़ों में कट कर लेना है। अगर आपके पास रिज्ड गार्ड नहीं है तो आप उसकी जगह पे लौकी का इस्तेमाल कर सकते हैं।
साथ में अभी मैं यहाँ पे ले रही हूँ दलिया। तो दलिया मैं चालीस ग्राम का ले रही हूँ, करीब साढ़े चार चम्मच से लेके पाँच चम्मच के आसपास हमको दलिया लेना है। इसके साथ में प्रोटीन्स के लिए मैं यहाँ पे मसूर का दाल ले रही हूँ। मसूर दाल नहीं है आपके पास तो आप मूंग दाल भी इसमें ऐड कर सकते हैं। ये मैंने साढ़े चार चम्मच लिया है और थर्टी ग्राम का है। इन्हें अभी हमें अच्छे से वॉश कर लेना है। पैन में अभी मैंने एक चम्मच का तेल ऐड किया है, थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा हींग ऐड करना है, कटा हुआ मिर्ची, प्याज ऐड करके अच्छे से फ्राई कर लीजिए। फिर आप चाहें तो इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर सकते हैं। जितनी भी कटी हुई सब्जियां हैं वो सारी की सारी सब्जियां हमें इसमें ऐड कर लेनी है। ऊपर से हल्दी, धनिया का पाउडर और नमक ऐड कर लीजिएगा। अगर आप दलिया नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसमें ओट्स भी ऐड कर सकते हैं, या तो फिर आप कोई भी मिलेट है वो भी, जैसे कि लिटिल मिलेट वगैरह, वो भी आप इसमें ऐड करके आप बना सकते हैं। और इस रेसिपी को आप डायरेक्टली प्रेशर कुकर में भी बना सकते हैं। सारी सब्जियों को अच्छे से मिक्स करके दलिया मसूर दाल ऐड करके दो कप का पानी डाल दिया था और दस पंद्रह मिनट कुक होने के लिए रहने दिया फ्रेंड्स। तो देखिए यहाँ पे हमारा जो दलिया खिचड़ी है ये बनकर रेडी है। ऊपर से थोड़ा सा मैंने इसमें धनिया का पत्ती ऐड कर लिया है।
हमारा जो हेल्दी weight loss खिचड़ी है फ्रेंड्स ये बनकर रेडी है। इसके साथ में आप चाहें तो 60 ग्राम का दही भी अपने डाइट में ऐड कर सकते हैं। हमारा जो नेक्स्ट weight loss recipe है ये है weight loss थाली। तो चलिए देखते हैं कि इस थाली में कौन-कौन सी रेसिपीज़ हमें ऐड करनी है। सबसे पहले तो हम ये देख लेते हैं कि लो कैलोरी सब्जी को कैसे बनाना है।
इसे बनाने के लिए एक छोटा सा टमाटर लिया है मैंने, हंड्रेड ग्राम का बैंगन लिया हुआ है। ये सारे गांवटी बैंगन हैं, गांव वाले बैंगन हैं फ्रेंड्स। और साथ में मैंने यहाँ पे पचास ग्राम का प्याज लिया हुआ है। सो इन सारी सब्जियों को अच्छे से वॉश करके हमको फाइनली चॉप कर लेना है। यहाँ देखेंगे तो क्ले के पॉट में मैंने अभी एक चम्मच का तेल ऐड किया है, थोड़ा सा जीरा ऐड करना है, प्याज ऐड करके अच्छे से फ्राई कर लीजिएगा। अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर लीजिए, थोड़ा फ्राई हो जाएगा। इसके बाद इसमें हमें टमाटर ऐड कर लेना है और कटा हुआ बैंगन ऐड करना है। थोड़ा सा हल्दी और नमक ऐड करके इसको अच्छे से मिक्स करके थोड़ा पानी ऐड करके एक ढक कर पाँच से सात मिनट तक कुक होने के लिए छोड़ दीजिए। यहाँ देखेंगे तो बैंगन जो है ये अच्छे से कुक हो गए हैं। ऊपर से इसका टेस्ट बढ़ाने के लिए मैंने मैगी मसाला मैजिक है ना, वो पाउच का आधा पाउच मैं अभी इसमें ऐड कर रही हूँ और अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। ऊपर से धनिया पत्ती ऐड करना है और हमारी जो हेल्दी बैंगन की सब्जी है फ्रेंड्स ये बनकर रेडी है। इस weight loss थाली में अब हम दूसरी जो रेसिपी ऐड करेंगे ये है लहसुनी दाल पालक। इसे बनाने के लिए क्ले पॉट में एक बड़ा चम्मच मैंने फाइनली चॉप किया हुआ लहसुन ऐड किया है। इसे एक तीन से लेकर चार मिनट तक हमें रोस्ट करना है। अब इसमें मैं करीब पचास ग्राम के आसपास का पालक अच्छे से वॉश करके चॉप करके रखी थी, ये मैं इसमें ऐड कर रही हूँ और इसे अभी एक पाँच से लेकर सात मिनट तक हमें अच्छे से कुक करना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे दाल। सो दाल के लिए मैं यहाँ पे ले रही हूँ मूंग दाल और मैंने तीन चम्मच बड़े चम्मच मूंग दाल लिए हैं। इसका वेट नियरली पैंतीस ग्राम है।
इसे एक से लेके दो बार हमें अच्छे से वॉश कर लेना है। अभी हमें इस दाल को पैन में ऐड करना है। अच्छे से मिक्स कर लीजिए। ऊपर से एक कप पानी ऐड करना है। थोड़ा सा हल्दी नमक ऐड करके ढक कर एक दस मिनट तक कुक होने के लिए छोड़ दीजिए। फ्रेंड्स, यहाँ देखेंगे तो दाल पालक जो है ये ऑलमोस्ट बनकर रेडी है। ऊपर से जो आधा पैकेट बचा हुआ था ना मैगी मसाला मैजिक का, वो अभी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ और अच्छे से मिक्स करके एक से लेके दो मिनट तक कुक करना है। हमारा जो ज़ीरो ऑयल लहसुनी दाल पालक है ये बनकर रेडी है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि इस weight loss थाली में हमें थर्ड कौन सी रेसिपी ऐड करनी है। तो ये है मसाला पराठा की रेसिपी। सबसे पहले तो चॉपर में मैंने आधा कैरेट या फिर गाजर ऐड किया है चॉप करके, साथ में एक मुट्ठी भरकर मैंने इसमें पालक ऐड किया है और इसे अभी हमें अच्छे से चॉप कर लेना है फाइनली कुछ इस तरीके से। चॉप की हुई सब्जी को एक प्लेट में ऐड कर लीजिए। साथ में यहाँ पे देखेंगे तो वन फोर्थ कप भरकर मैं यहाँ पे ओट्स का पाउडर ऐड कर रही हूँ और ऊपर से अभी थोड़ा सा नमक ऐड कर लेना है। साथ में ये देख रहे हैं तो ये है मिर्ची और लहसुन का पेस्ट। सो ये मैं इसमें थोड़ा सा ऐड कर रही हूँ। अच्छे से मिक्स कर लेना है हमें और इसे बेसिकली हमें दो पोर्शंस में डिवाइड करना है। यहाँ देखेंगे तो तवे के ऊपर थोड़ा सा तेल ऐड करके उसको ग्रीस कर लिया था मैंने और ये जो मसाला रोटी का जो बैटर है ना, इसे अभी हमें तवे पे स्प्रेड करना है। गैस के फ्लेम को स्लो पे रखिएगा। थोड़ा सा पानी ऐड करके इसको एक प्रॉपर सा गोल सा शेप हमें दे देना है। और फ्रेंड्स, ऊपर से तेल घी वगैरह ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। मीडियम फ्लेम में इसे हमें एक चार से लेकर पाँच मिनट तक अच्छे से कुक करना रहेगा। दोनों साइड इसे इस तरीके से पलट पलट कर कुक कर लीजिए और हमारी जो हेल्दी इंस्टेंट ओट्स रोटी है ये बनकर रेडी है।
सो फ्रेंड्स, हमारा जो weight loss थाली है ये बनकर रेडी है। इस थाली में हम कुकुम्बर सैलेड के फॉर्म में ले सकते हैं और साथ में 60 ग्राम का दही भी अपनी डाइट में ऐड कर सकते हैं। अब हमारा जो नेक्स्ट weight loss recipe है ये है vegetable pulao. तो चलिए देखते हैं कि इस पुलाव को किस तरीके से बनाना है।
क्ले पॉट में अभी मैंने एक चम्मच का घी ऐड किया है। अभी मैं इसमें जायफल का फूल ऐड कर रही हूँ। आपके पास जो भी खड़े मसाले हैं ना वो डाल सकते हैं। इसे अभी हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है। इसके बाद इसमें मैं करीब 50 ग्राम के आसपास यानी एक मीडियम साइज़ का प्याज फाइनली चॉप करके इसमें ऐड की हूँ और इसे अभी हमें एक दो से लेकर तीन मिनट तक अच्छे से फ्राई करना है। फिर मैं इसमें थोड़ा सा मिर्ची ऐड कर रही हूँ। अब मैं इसमें एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर रही हूँ। ऊपर से थोड़ा सा पानी ऐड किया है और इसे हमें अच्छे से फ्राई करना है। चूँकि मैंने इसमें घी कम डाला है तो पूरा ये नीचे पैन को चिपक जाएगा, इसलिए मैंने थोड़ा सा इसमें पानी ऐड किया था। अभी इसमें एक छोटा सा कैरेट चॉप करके मैंने ऐड किया है ट्वेंटी ग्राम्स के आसपास। फिर मैं यहाँ पे फिफ्टी ग्राम्स का फ्रेंच बीन्स ऐड कर रही हूँ, करीब दस फ्रेंच बीन्स लेके मैंने उसको चॉप किया था।
फिर मैं इसमें थोड़े से पीसेस कॉलीफ्लावर के ऐड कर रही हूँ। और यहाँ देखेंगे तो ये है शिमला मिर्च। शिमला मिर्च दो मैं मीडियम साइज़ के लिए थी, उसको चॉप करके इसमें ऐड की हूँ। और एक मीडियम साइज़ का टोमेटो चॉप करके मैंने अभी ऐड किया है। ऊपर से थोड़ा सा हल्दी और यहाँ देखेंगे तो ये है शाही बिरयानी मसाला, ये मैं ऐड कर रही हूँ। थोड़ा सा नमक इसमें ऐड करना है। अच्छे से मिक्स करके इसे एक चार से लेकर पाँच मिनट तक हमें कुक होने के लिए छोड़ देना है। चार चम्मच का मैंने वाइट राइस ऐड किया है और इसका जो वेट है ये नियरली फोर्टी ग्राम्स है। इसे दो से लेकर तीन बार अच्छे से वॉश कर लेना है और अभी आप इसको साइड में रख दीजिए। यहाँ देखेंगे तो सब्जियाँ भी प्रॉपरली कुक हो गई हैं फ्रेंड्स। सो अभी इसमें जो वॉश किया हुआ राइस है वो ऐड करना है। दो मिनट के आसपास मीडियम फ्लेम में इसे अच्छे से फ्राई कर लीजिएगा। इससे क्या होगा कि राइस जो है ये एकदम खुले खुले बनेंगे। अब मैं इसमें लास्ट में ऐड करूँगी पनीर। पनीर मैं पचास ग्राम का ले रही हूँ यहाँ पर। छोटा पीस पनीर लिया था और उसको छोटे छोटे स्क्वायर के टुकड़ों में कट कर लिया है। इसमें पानी ऐड कर रही हूँ। पानी एक कप के आसपास ऐड किया है। और यहाँ देख रहे हैं तो यह धनिया पत्ती और पुदीना को फाइनली चॉप कर लिया था। ये मैं ऊपर से थोड़ा सा ऐड की हूँ। एक बार अच्छे से मिक्स करके ढक कर 10 से लेकर 12 मिनट तक इसे हमें कुक होने के लिए रहने देना है।
ये जो आप प्लेट भर कर vegetable pulao देख रहे हैं ना, ये सिंगल सर्विंग है और इसे हम हमारे डाइट में लंच के टाइम पे इजीली ऐड कर सकते हैं। साथ में थोड़ा सा दही भी ज़रूर लीजिएगा। हमारा जो नेक्स्ट lunch recipe है, ये है High Protein vegetable bowl. तो चलिए देखते हैं इसे किस तरीके से बनाना है। इस रेसिपी को मैं प्रेशर कुकर में बनाने वाली हूँ। सबसे पहले तो प्रेशर कुकर में एक चम्मच का तेल ऐड किया है। थोड़ा सा हमें जीरा ऐड करना है। थोड़ा सा मैं इसमें हींग ऐड कर रही हूँ। इसके बाद इसमें मैं करीब 50 ग्राम के आसपास कटा हुआ प्याज ऐड कर रही हूँ। मैंने लॉन्ग स्लाइसेस में इसे चॉप कर लिया था। साथ में एक छोटा चम्मच इसमें हमें अदरक, लहसुन और मिर्ची का पेस्ट ऐड करना है। इसे अच्छे से फ्राई कर लीजिएगा। चूँकि मैंने तेल कम डाला है तो सब्जियाँ जो है पैन को चिपक जाएँगी कुकर को। थोड़ा सा पानी ऐड किया है मैंने। एक छोटा मैंने टमाटर कट करके ऐड किया है। करीब हंड्रेड ग्राम के आसपास का कॉलीफ्लावर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। और एक छोटा सा कैरेट जो था इसे भी छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके ऐड किया हुआ है। ऊपर से इसमें अब हम स्पाइसेस ऐड करेंगे, जैसे कि सबसे पहले तो थोड़ा नमक ऐड कर लीजिएगा, फिर थोड़ा सा मैं इसमें हल्दी ऐड कर रही हूँ, थोड़ा मैं इसमें धनिया का पाउडर ऐड कर रही हूँ। और अभी यहाँ देख रहे हैं तो ये आधा कप भरकर सोक हुआ चना है। तो बेसिकली मैंने क्या किया था कि 40 ग्राम्स का रॉ चना लिया था, उसको सोक किया तो उसका वज़न 80 ग्राम्स हो गया है और ये आधा कप भर कर है। तो रॉ में हमें 40 ग्राम यानी चार बड़े चम्मच चने लेने होंगे। उसको ओवरनाइट हम पानी में सोक करेंगे तो वो डबल हो जाएगा। अच्छे से इसे मिक्स कर लीजिए। ऊपर से अब हम इसमें करीब एक कप का पानी ऐड कर लेंगे। अच्छे से इसको मिक्स करके अब हमें इसे प्रेशर कुक करना है करीब तीन से लेकर चार सीटी आने तक। सो यहाँ देखेंगे तो हमारा जो vegetable bowl है फ्रेंड्स, ये बनकर रेडी है। इसमें प्रोटीन्स को बढ़ाने के लिए मैंने यहाँ पे थर्टी ग्राम्स का पनीर का पीस लिया हुआ है, इसको ग्रेट करके मैं ऊपर से इसमें ऐड कर रही हूँ। साथ में थोड़ा सा हमें इसमें धनिया पत्ती भी ऐड करना है। हमारा झटपट बनने वाला High Protein vegetable bowl जो है ये बनकर रेडी है। हमारी जो नेक्स्ट रेसिपी है ये है weight loss thali. तो चलिए देखते हैं कि इस थाली में कौन-कौन सी रेसिपी हमें ऐड करनी है।
रोस्टेड चना, इसे बनाने के लिए मैं यहाँ पर सोक चना ले रही हूँ वन फोर्थ कप भर कर और इस चने को अभी हमें इसमें ऐड करना है और इसे एक तीन से लेकर चार मिनट तक स्लो टू मीडियम फ्लेम में हमें अच्छे से रोस्ट करना है। सो, पहले तो मैंने एक बाउल में थोड़ा सा पानी ऐड किया है। अभी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा हल्दी, नमक और यहाँ देखेंगे तो ये मैगी मसाला मैजिक का पाउच है। तो मैं थोड़ा आधा मैगी मसाला मैजिक का जो पाउच है ये इसमें ऐड कर रही हूँ। इसकी जगह पे आप गरम मसाला या कोई भी दूसरा मसाला डालना चाहते हैं तो आप उसको ऐड कर सकते हैं। अच्छे से इसे मिक्स कर लीजिए और जब चना अच्छे से रोस्ट हो जाए तो ये मसाले को हमको पैन में ऐड करना है। थोड़ी देर में देखेंगे तो ये जो मसाला है ये चने को अच्छे से कोट कर लेगा। साथ में ऊपर से थोड़ा सा प्याज ऐड कर लिया है मैंने। हमारा जो रोस्टेड चना है ये बनकर रेडी है। चलिए फ्रेंड्स, अब हम हमारी नेक्स्ट रेसिपी देखते हैं ये कौन सी है। तो हम प्रोटीन्स के लिए इस weight loss थाली में ऐड करेंगे पनीर भुर्जी। इसे बनाने के लिए सबसे पहले तो क्ले पॉट में मैंने थोड़ा सा पानी ऐड किया है और एक छोटा सा प्याज मैंने फाइन ऐसे लॉन्ग स्लाइसेस में कट करके इसमें ऐड किया है। और उसके बाद इसमें आप अपने स्वाद के अनुसार मिर्ची ऐड कर लीजिए। ये बड़ा वाला मिर्ची था जो मैंने इसमें ऐड किया है। साथ में अभी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा लहसुन। लहसुन डालकर हमको इसको अच्छे से फ्राई कर लेना है। यहाँ देखेंगे तो प्याज भी जो है ये अच्छे से फ्राई हो गया है। सो अब मैं इसमें एक मीडियम साइज़ का कटा हुआ टमाटर ऐड करूँगी। ऊपर से थोड़ा सा हल्दी और नमक ऐड करना है। साथ में पनीर को मैंने इस तरीके से स्क्रैम्बल कर दिया था, तो इसे भी अभी हमें इसमें ऐड कर लेना है। इसे हमें एक चार से लेकर पाँच मिनट तक स्लो टू मीडियम फ्लेम में अच्छे से फ्राई करना है फ्रेंड्स। और यहाँ देखेंगे तो हमारी जो हाई प्रोटीन पनीर भुर्जी है ये बनकर रेडी है। ये सिंगल सर्विंग है, यानी ये जितना बना हुआ पनीर भुर्जी है ये हम इस थाली में ऐड कर सकते हैं। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और इस weight loss थाली की जो लास्ट रेसिपी है ओट्स डोसा, देख लेते हैं कि इसे कैसे बनाना है। इसे बनाने के लिए सबसे पहले तो मैं यहाँ पे ले रही हूँ ओट्स। सो मैंने ओट्स का आटा नहीं लिया है फ्रेंड्स, डायरेक्टली मैंने ओट्स लिया हुआ है। मैंने इंस्टेंट ओट्स का इस्तेमाल किया है। आप चाहे तो रोल्ड ओट्स का भी यूज़ कर सकते हैं, बट अगर आप रोल्ड ओट्स यूज़ कर रहे हैं तो उसको थोड़ा ग्राइंड कर लीजिएगा। और ओट्स को मैंने अभी ऐड किया है, इसका वज़न 20 ग्राम है फ्रेंड्स। और यहाँ देखेंगे तो एक छोटा वाटी भरकर मैं इसमें ग्रेटेड लौकी ऐड कर रही हूँ, 100 ग्राम का है ये। अगर आपके पास लौकी नहीं है तो आप इसमें कद्दू भी ऐड कर सकते हैं। साथ में थोड़ा सा धनिया पत्ती ऐड कर रही हूँ और नमक ऐड किया है मैंने। और अभी हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसमें पानी ऐड करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, बट इसको प्रॉपरली मिक्स करना है, तभी इससे हम प्रॉपरली जो डोसा है ये बना पाएंगे। अच्छे से मिक्स करके एक पाँच मिनट के लिए साइड में रख दीजिए।
और यहाँ देखेंगे तो ये तवा जो है ये गर्म हो गया है। इसमें मैंने कुछ चार से लेकर पाँच ड्रॉप ऑयल ऐड करके इसको ग्रीस किया था फ्रेंड्स। अभी ये जो ओट्स डोसा का बैटर है ना, इसे अभी हमें पैन में स्प्रेड करना है। देखिए मैं किस तरीके से स्प्रेड कर रही हूँ और इसे अभी हमें स्लो टू मीडियम फ्लेम में कुक करना है। अभी यहाँ देखेंगे तो देखिए ये कितनी आसानी से कॉर्नर्स को छोड़ रहा है। अच्छे से इसको दोनों साइड पलटा कर कुक करिए प्रेस करते हुए। सो, हमारा जो हेल्दी ओट्स डोसा है फ्रेंड्स ये बनकर रेडी है। calories हमें 381 calories मिलेंगी। प्रोटीन 22.34 ग्राम्स है। कार्बोहाइड्रेट 39.37 ग्राम है। फैट 14.09 ग्राम है और फाइबर 10.94 ग्राम्स मिल रहा है।
हमारा जो नेक्स्ट lunch recipe है ये भी एक weight loss थाली है फ्रेंड्स। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। सबसे पहले तो हम ये देख लेते हैं कि मसूर दाल की जो सब्जी है इसे किस तरीके से बनाना है। तो यहाँ पर मैं वन फोर्थ कप भरकर मसूर दाल ले रही हूँ, थर्टी ग्राम्स का है ये। इसे दो से लेकर तीन बार अच्छे से वॉश कर लेना है। सफिशेंट पानी ऐड करके ढककर एक आधा घंटे के लिए इसको हमको साइड में रख देना है। इस रेसिपी को मैं बनाने वाली हूँ मेरे फेवरेट क्ले पॉट में। तो सबसे पहले तो मैं इसमें आधा चम्मच के आसपास का तेल ऐड कर रही हूँ। ऊपर से अभी मैं इसमें थोड़ा सा जीरा ऐड की हूँ। जीरा जब थोड़ा सा फ्राई हो जाए इसके बाद इसमें हमें कटा हुआ प्याज ऐड कर लेना है। थोड़ा सा मिर्ची ऐड कर लीजिएगा। इसको अच्छे से फ्राई करने के बाद अब हम इसमें थोड़ा सा टमाटर ऐड कर लेंगे। ऊपर से स्पाइसेस अपने हिसाब से ऐड करना है, जैसे कि थोड़ा सा हल्दी, थोड़ा धनिया का पाउडर, नमक ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लीजिए और थोड़ी देर इसको हमें कुक होने के लिए छोड़ देना है। अब हम इसमें जो सोख हुआ मसूर दाल है ना, वो अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी के साथ में और इसे ढक कर एक 10-15 मिनट के लिए कुक होने के लिए छोड़ देंगे। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर देखेंगे तो हमारा जो हाई प्रोटीन मसूर दाल है ये बनकर रेडी। अब हम नेक्स्ट रेसिपी देखते हैं। तो यह है वेजिटेबल स्टिर फ्राई। तो इसे बनाने के लिए मैं यहाँ पे कैबेज ले रही हूँ। छोटा पीस कैबेज लिया है मैंने, 80 ग्राम्स का है। साथ में दो छोटे साइज़ के मैंने शिमला मिर्च लिए हैं, ये भी 80 ग्राम्स का है फ्रेंड्स। और एक छोटे साइज़ का मैंने कैरेट लिया है, ये 40 ग्राम्स का है। सारी सब्जियों को मैंने इस तरीके से लॉन्ग स्लाइसेस में कट कर लिया है। इस सब्जी को भी मैं क्ले पॉट में बनाने वाली हूँ। तो क्ले पॉट में सबसे पहले तो मैंने आधा चम्मच का तेल ऐड किया है और सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे कैरेट, क्योंकि कैरेट को पकने में टाइम लगता है तो इसलिए कैरेट को पहले ऐड करना है और इसको थोड़ी देर के लिए हमको फ्राई कर लेना है। जब कैरेट थोड़े से नरम हो जाएंगे देन इसके बाद जितनी भी कटी हुई सब्जियां हैं ये सारी की सारी हमें इसमें ऐड कर लेनी है। ऊपर से नमक ऐड कर लीजिएगा और साथ में इसमें आप चाहें तो थोड़ा सा रेड चिली फ्लेक्स ऐड कर लीजिए, ऑरिगेनो सीजनिंग ऐड कर लीजिए और इसको एक थोड़ी देर के लिए कुक होने के लिए छोड़ दीजिए। हमारा झटपट बनने वाला जो वेजिटेबल स्टिर फ्राई है फ्रेंड्स, ये बनकर रेडी है। इस थाली में अब हम जो नेक्स्ट रेसिपी ऐड करेंगे ये है ओट्स रोटी की रेसिपी। तो चलिए देखते हैं कि ओट्स रोटी को कैसे बनाना है। इसे बनाने के लिए मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ वन फोर्थ कप का ओट्स का पाउडर।
ये करीब थर्टी ग्राम्स का है। सो अभी इसमें अब हम ऐड करेंगे गर्म पानी और गर्म पानी की सहायता से इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सो यहाँ देखेंगे फ्रेंड्स तो हमारा जो ओट्स का आटा है ये अच्छे से मिक्स हो गया है। इसको मैंने दो पोर्शंस में डिवाइड कर लिया है और जैसे हम रेगुलर रोटी बेलते हैं वैसे इसको हमें बेलना है और गैस पे इसको सेक लेना है। तो हमारा जो हेल्दी ओट्स की रोटी जो है ये बनकर रेडी है। सो हमारी जो weight loss थाली में हम बेसिकली वेजिटेबल स्टिर फ्राई ले सकते हैं, साथ में मसूर दाल की सब्ज़ी ले सकते हैं, दो ओट्स की रोटी ले सकते हैं। इसके साथ में आप चाहें तो थोड़ा सा बटर मिल्क भी अपनी डाइट में ऐड कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आई होप आप सभी को मेरा ये आज का वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव सबके साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा। Thank you, thank you so much. फिर से मैं मिलती हूँ आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। Until then bye, take care.